राम राम जी, आपका अपने YouTube channel team royal rifle पर स्वागत है। इस टाइम वो खबर आ रही है जिसका हमें पिछले 16 दिन से इंतजार था। sidhumoosewala हत्याकांड में अब Lawrence Bishnoi को पूछताछ के लिए Punjab मानसा लाया जा रहा है। इस केस की आप कह सकते हो ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है Punjab पुलिस के लिए, क्योंकि पिछले 15 दिन से कभी स्पेशल सेल की रिमांड तो कभी दिल्ली पुलिस की रिमांड पर था Lawrence Bishnoi. जैसे ही Punjab पुलिस को पता चला कि आज 14 दिन बाद जो है मैक्सिमम 14 दिन की रिमांड हो सकती है, आज 14 दिन बाद जब Lawrence Bishnoi की रिमांड खत्म हो रही थी तो कल रात ही Punjab पुलिस दिल्ली पहुंच गई थी और Punjab पुलिस का सिर्फ एक ही मिशन था कि कैसे भी करके हमें Lawrence Bishnoi को पूछताछ के लिए मानसा लाना है और मैक्सिमम जितनी भी हो सकती है उसकी रिमांड लेनी है। दोस्तों, पहले दिन से ही दो लोगों का नाम इस केस में आ रहा था। पहला नाम आ रहा था गोल्डी बराड़, जो कि कनाडा में है, उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस हो चुका है इशू। साथ ही दूसरा नाम आ रहा था Lawrence Bishnoi का, उसको भी अब Punjab लाया जा रहा है। बट एक सवाल जो आप लोग मुझसे बार-बार Instagram पे इस टाइम पूछ रहे हो कि भाई बताओ क्या रास्ते में Lawrence Bishnoi का एनकाउंटर हो सकता है। बहुत सारे लोग हैं वो चाह रहे हैं, अभी से ही वो कमेंट पे कमेंट कर रहे हैं, मेरे को मैसेज कर रहे हैं कि we want एनकाउंटर, एनकाउंटर करो, खत्म हो। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक क्लियर कर देता हूं कि इतना आसान नहीं होता किसी का भी ऐसे उठा के एनकाउंटर कर देना। हाँ, पिछले साल विकास दुबे का एनकाउंटर हुआ था, सबको पता था कि आज विकास दुबे का एनकाउंटर होगा और वो एनकाउंटर हो भी गया। बट यहाँ पर सिनेरियो बहुत अलग है। पहले दिन से ही Lawrence Bishnoi ने हाई कोर्ट से लेके हर जगह ये अपीलें लगाई कि कैसे ही करके मेरा एनकाउंटर ना हो। आज भी जब Punjab के एजी, एडवोकेट जनरल और भी बाकी बड़े-बड़े ऑफिशियल्स ने जब ये गारंटी दी है कोर्ट को कि हम अपने ऊपर लेते हैं जिम्मेवारी Lawrence Bishnoi की, कि उसकी जान को कोई खतरा नहीं होगा, तब जाकर ट्रांजिट रिमांड Punjab पुलिस को Lawrence Bishnoi की मिली है। तो ये बहुत ही मुश्किल काम है जो आप लोग भावुक हो रहे हो कि एनकाउंटर होगा, एनकाउंटर करो, ऐसा नहीं होता है। पूरी जितने भी रास्ते में जहां जहां भी गाड़ी रुकेगी या जहां तक भी Punjab तक जितना भी सफर है, पूरा सफर वीडियो रिकॉर्डेड होगा। साथ ही दो बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं जिनमें ले जाया जा रहा है और 50 से ज़्यादा पुलिस वाले इस टाइम हैं, बिल्कुल आधुनिक हथियारों के साथ हैं। कोई मजाक वाली बात नहीं है कि कोई भी गैंग आकर लॉरेंस को मार देगी या फिर लॉरेंस का कोई फर्जी एनकाउंटर हो जाएगा, जिसके चांस आप कह सकते हो 0.11% भी नहीं है। इसकी जो एक रीज़न है वो सबसे बड़ा यही है कि जिम्मेवारी के ऊपर कोर्ट ने ट्रांजिट रिमांड दी है। अब देखना होगा कि मानसा ले जाने के बाद Lawrence Bishnoi से क्या पूछताछ होती है, किस किस के नाम निकलते हैं और कितने दिन की रिमांड मिलती है, क्या हथियार बरामद कर पाएगी पुलिस और शूटरों को पकड़ पाएंगे या नहीं। इसी के साथ ही जो हमने कल वीडियो बनाई थी संतोष जाधव और उसके साथी को पकड़ा गया पुणे पुलिस द्वारा गुजरात के कच्छ से, उसके ऊपर भी मैं अपडेट दे देता हूँ। वहां भी बता रहे हैं कि Punjab पुलिस पहुंची है और संतोष जाधव से पूछताछ शुरू कर दी है। इसके साथ ही 20 तारीख को हो सकता है, जैसे आज Lawrence Bishnoi को मानसा ले जाया जा रहा है, वैसे ही संतोष यादव को भी पुणे से महाराष्ट्र से मानसा लाया जाएगा। तो अब दोस्तों बहुत ही आप कह सकते हो जो आप लोग hashtag justice for sidhumoosewala campaign हमने चलाई है उसको सपोर्ट कर रहे हो। यहाँ तक कि आप दिन में कम से कम मैं बता रहा हूँ मुझ पर 500 स्टोरीज मेंशन हो रही हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी बात है। Instagram, ट्विटर, फेसबुक हर जगह आपने सिर्फ एक ही मुहिम चला रही है कि जस्टिस फॉर sidhumoosewala। उसी का ये रिजल्ट है कि इतनी तेज़ी से Punjab पुलिस काम कर रही है और जल्दी अगर ऐसे ही ऐसी ही सफलताएं मिलती रही तो जल्दी ये केस सॉल्व हो जाएगा। ऐसा नहीं होता, मैं भी मानता हूं, आप लोग भी कमेंट कर रहे थे कि भाई बहुत जल्दी मत करो। फैमिली है जो Sidhu Moosewala भाई की, उसने भी पूरा टाइम दिया, पूरी फैमिली ने पुलिस को, पुलिस पे विश्वास जताया, सरकार के ऊपर विश्वास जताया। तो अब देखना होगा, हम भगवान से यही उम्मीद करते हैं कि जो सिद्धू भाई है उसके जो है इंसाफ मिले और जितने भी उनके समर्थक हैं जो उसी दिन से, पहले दिन से मुहिम में लगे हुए हैं, जस्टिस फॉर sidhumoosewala campaign में मेरे साथ जुड़े हुए हैं, उनको भी मैं शुक्रिया करना चाहता हूं। अभी बट हमारा काम पूरा नहीं हुआ है, हमें इस केस के एक एक शूटर को पकड़ना है, कौन मोटिव है वो पकड़ना। और सबसे जो ज़रूरी चीज़ है, मैं आपसे पहले दिन से कह रहा हूँ, इस केस में ज़रूर कुछ ना कुछ और एंगल भी निकलेगा, या तो एक्सटॉर्शन, ड्रग्स, या फिर तीसरा जो सीन है वो है कि इसमें किसी पॉलिटिशियन की भी इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। दोस्तों यही चाहते हैं कि कोई भी जो भी इस गंदे हत्याकांड में इन्वॉल्व है वो एक भी इंसान बचना नहीं चाहिए। यही हमारी जो उम्मीद है, यही हम रिक्वेस्ट करते हैं Punjab पुलिस से कि इंसाफ हो, एक तरफा हो और ऐसे ही किसी का भी नाम लेकर किसी को भी ना फंसाया जाए। जो मेन जो शूटर हैं, मेन जो इसके पीछे मास्टरमाइंड है, वो लोगों के सामने आने चाहिए और कड़ी से कड़ी सजा उन लोगों को मिलनी चाहिए। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।